Mirzapur में मंदिर के दान पात्र को लेकर विवाद इतना बढ़ गया कि दो पक्षों के बीच गोली चलने लगे। इस गोलाबारी में श्रवण पांडे की मौत हो गई। पुलिस ने मामले में 4 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। ये पूरी घटना गुरसंडी इलाके में हुई है।
सुबह गुरुसंडी चौकी थाना कोतवाली देहात में एक सूचना मिली हम लोगों को कि एक दो पक्षों में मारपीट हुई है, उसके बाद गोली चली और उस गोली चलने की वजह से एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई है। तत्काल इस सूचना पर हम सभी लोग वहां मौके पर गए हैं। जो प्रथम दृष्टया जांच में आया है कि एक दान पात्र को लेके भंडारा होता था, उसके दान पात्र को लेके आपस में विवाद था, जिसको लेके आज सुबह में झड़प हुई और उसके बाद ये गोली मारकर एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई। इसमें शुरू में 4 लोगों को बताया गया था कि 4 लोगों का इस हत्या में नाम है।
पीलीभीत में योगी सरकार की सख्ती के बावजूद अवैध खनन का कारोबार फल फूल रहा है। बिलसंडा क्षेत्र में खनन माफिया बड़े पैमाने पर मिट्टी का खनन कर रहे हैं, जबकि जिला खनन अधिकारी इस मामले में चुप्पी साधे बैठे हैं। जानकारी के मुताबिक स्थानीय थाना क्षेत्र में माफिया 99 घन मीटर की आड़ में उपजाऊ खेतों में से मिट्टी निकाल रहे हैं, जिससे सरकार को लाखों रुपए का नुकसान हो रहा है। प्रयागराज के सराय इनायत क्षेत्र में 28 सितंबर को शुभम केशरवानी से 75,000 रुपए लूटने के मामले में पुलिस ने 6 आरोपियों को गिरफ्तार किया। लुटेरों ने शुभम और उसके ड्राइवर से ओवरटेक कर बैग छीन लिया था। डीसीपी गंगानगर और एसीपी थरवई की टीमों ने सीसीटीवी फुटेज के आधार पर कार्रवाई की, जिसमें एक अवैध तमंचा और लूट के 51,800 रुपए बरामद किए। गोंडा के कर्नलगंज में युवक हरिश्चंद्र मौर्य ने मंडी समिति पर आरोप लगाते हुए पानी की टंकी पर चढ़ गया। युवक का कहना था कि उसे साफ सफाई के काम का भुगतान नहीं मिला और टेंडर किसी और को दे दिया गया। नायब तहसीलदार के आश्वासन देने पर युवक को 4 घंटे बाद टंकी से उतारा गया। गोरखपुर के ग्राम टिकरिया में एक तालाब में विशालकाय मगरमच्छ दिखाई दिया, जिससे ग्रामीणों में पहले कछुआ समझा। रविवार सुबह एक युवक ने मगरमच्छ को सड़क पर देखा और तुरंत पुलिस को सूचना दी। वन विभाग और पुलिस मौके पर पहुंचे, लेकिन रेस्क्यू सफल नहीं हो पाया। गांव में मगरमच्छ के होने से ग्रामीणों में दहशत का माहौल है। झांसी के थाना समथर क्षेत्र में अवैध पटाखा गोदाम में बारूद बनाने के दौरान विस्फोट हो गया, जिसमें 9 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों को पुलिस और स्थानीय लोगों ने अस्पताल पहुंचाया, जिनमें से 7 को झांसी मेडिकल कॉलेज रेफर किया गया। फिरोजाबाद के जिलाधिकारी रामेश रंजन ने शिकोहाबाद में हर घर जल हर घर नल योजना का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने कनेक्शन की जानकारी ली और हर घर जल पहुंचाने के निर्देश दिए। मुख्य विकास अधिकारी और एसडीएम भी उनके साथ मौजूद रहे।
देखिए, जल निगम जो नगरीय टीम है उनके द्वारा ड्रिंकिंग वाटर का पूरा प्रोजेक्ट यहाँ चल रहा है शिकोहाबाद नगर पालिका में। तो प्रोजेक्ट थोड़ी पुरानी 2017-18 में शुरू हुआ था। इसमें काफ़ी सारे ट्यूबवेल, ओवरहेड टैंक, CWR बने हुए हैं। तो जैसा बताया कि लगभग 18,000 लोग कनेक्शन अभी तक लगे हुए हैं। लगभग 10-12 हज़ार कनेक्शन अभी गैप है। तो इन लोगों को बताया गया दोनों टीम को, नगर पालिका और जल निगम की टीम को, अगले 2 महीने में जितने जगह कनेक्शंस नहीं है वहाँ वितरण प्रणाली की लाइन प्लस टैप लगाने के लिए कार्रवाई करेंगे।
बस्ती में महात्मा गांधी की 155वीं जयंती पर यूपी सरकार ने 26 सितंबर से 2 अक्टूबर तक 155 घंटे का महासफाई अभियान शुरू किया है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य लोगों में स्वच्छता की जानकारी फैलाना है। स्कूलों में छात्रों को स्वच्छता की शपथ दिलाई जा रही है, जबकि नगरपालिका में नुक्कड़ नाटक, रैलियां और पौधारोपण जैसे कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। श्रावस्ती जिले में 1 से 31 अक्टूबर तक संचारी रोग नियंत्रण अभियान और 11 से 31 अक्टूबर तक दस्तक अभियान शुरू हुआ है। सीएमओ डॉक्टर एपी सिंह के नेतृत्व में विधायक प्रतिनिधियों और एडीएम अमरेंद्र कुमार वर्मा की उपस्थिति में रैली निकाली गई। इस अभियान के तहत सभी ब्लॉकों में स्वच्छता और दिमागी बुखार, डेंगू और वायरल बुखार के प्रति लोगों को जागरूक किया गया।
ये हमारा इस वर्ष का तीसरा चरण है। हर साल हम लोग बारिश के पहले, बारिश के दौरान और बारिश के बाद संचारी रोग नियंत्रण अभियान चलाते हैं पूरे एक माह तक, और इसमें मच्छर जनित एवं अन्य संचारी जैसे चूहा और टिक टाइफस बीमारियों से रोकने के लिए एक जन जागरूकता अभियान चलता है।
कासगंज में दृष्टिबंधित और अल्प दृष्टिबंधित बच्चों के शिक्षण के लिए शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया गया। साइट सीवर्स इंडिया के सहयोग से आयोजित कार्यक्रम में सहायक उपकरणों का इस्तेमाल सिखाया गया। प्रशिक्षण के बाद शिक्षक अब इन बच्चों को सामान्य प्राइमरी विद्यालय में पढ़ाएंगे। जनपद में लगभग 150 ऐसे बच्चे हैं। अलीगढ़ में युवक नरेंद्र के साथ उसके ससुराल जनों ने मारपीट की, जिससे उसकी मौत हो गई। मृतक की मां ने आरोप लगाया कि ससुराल वालों ने 8 साल से चल रहे विवाद के चलते उसकी जान ले ली। परिवार ने थाने में तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की है। बागपत कोतवाली में तैनात दरोगा अशोक का युवक से रिश्वत लेते वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। वीडियो का संज्ञान लेते हुए एसपी बागपत ने दरोगा को निलंबित कर दिया। दरोगा के निलंबन के बाद एसपी ने जांच सीओ बड़ौत विजय चौधरी को सौंप दी है। अब सीओ बड़ौत वायरल वीडियो के आधार पर जांच पड़ताल करेंगे। झांसी में आज सर्व समाज फाउंडेशन इंडिया ने जिलाध्यक्ष के नेतृत्व में सैकड़ों सदस्यों के साथ जिलाधिकारी कार्यालय पहुंचकर मुख्यमंत्री को 2 सूत्रीय ज्ञापन सौंपा। उन्होंने मांग की कि पुरानी तहसील मैथिली चरण पार्क के सामने स्थित ऐतिहासिक मजार कब्रिस्तान और संतों की समाधियों से अवैध कब्जे हटाए जाएं।
मेरठ के थाना ककड़खेड़ा क्षेत्र में एक सिरफिरे ने गली में खेल रहे 3 साल के बच्चे को उठाकर पटक दिया, जिससे बच्चा गंभीर रूप से घायल हो गया। आसपास के लोग बच्चे को बचाने के लिए दौड़े तो आरोपी फरार हो गया। गंभीर बच्चे को निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसकी हालत गंभीर बताई जा रही है। नोएडा पुलिस की चेकिंग के दौरान चोरी करने वाले 3 बदमाशों से मुठभेड़ हो गई। इस दौरान एक बदमाश ने फायरिंग की, जिसमें उसे पैर में गोली लगी और वो घायल अवस्था में पकड़ा गया। बाकी 2 बदमाश स्कूटी गिरने के बाद भागने लगे, जिन्हें पुलिस ने पकड़ लिया। पुलिस ने उनके पास से चोरी की स्कूटी और अवैध हथियार बरामद किए हैं।
थाना 39 पुलिस द्वारा एमटी गोल चक्कर पर चेकिंग की जा रही थी। उसी समय तीन व्यक्ति जो एक सफ़ेद स्कूटी पर सवार होकर आ रहे थे, उनको रुकने का इशारा किया गया। वो थोड़ा धीमे तो है, लेकिन बाद में उन्होंने उसमें एक बैठे व्यक्ति ने पुलिस पर फायर किया, जिससे पुलिस ने भी जवाबी कार्रवाई की, जिसमें एक व्यक्ति के पैर में गोली लगी और दो उतरकर भागने लगे। इसको दौड़ाकर पुलिस ने पकड़ लिया। घायल व्यक्ति तथा दोनों व्यक्तियों से उनका नाम पता पूछा गया। घायल व्यक्ति ने अपना नाम मनीष बताया, जो ओरिजिनली कानपुर देहात का रहने वाला है और यहाँ गली नंबर 3 छलेरा में रहता है। बाकी दो व्यक्तियों ने अपना नाम विशाल व सुमित बताया और दिल्ली NTPC में बदरपुर के पास झुग्गियों में रहते हैं।